तो दोस्तों, आपके अंदर दम है तो ये वीडियो लास्ट तक देखकर दिखाओ। मैं चैलेंज करता हूं, आप ये वीडियो पूरी देख ली तो अपने लाइफ में आपको कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा, क्योंकि इस वीडियो में इस बात का जिक्र किया हूं जो नाकामयाबी आदमी को भी सक्सेस आदमी बना देगी। चलिए तो टाइम वेस्ट ना करते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यदि आप हमारे वीडियो पर नए हैं तो हमारे channel को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे कंटेंट लाते रहते हैं। नया भोजन तभी ग्रहण किया जा सकता है जब पुराना भोजन पेट से बाहर हो जाए। संयम में सब कुछ अच्छा है। भोजन को आपकी दवा बनने दें और दवा को आपका भोजन बनने दें। अक्सर इसके बिना रहना ही सबसे अच्छी दवा है। अगर आपका मूड खराब है तो टहलने जाएं। यदि आपका मूड अभी भी खराब है तो एक और सैर करें। अत्यधिक भोजन रोग का कारण बनता है। सभी रोग आंत से शुरू होते हैं। कोई भी उत्तेजना और भावनाओं की तीव्र अभिव्यक्ति खतरनाक है। हर चीज में एक से दूसरे में धीमा संक्रमण महत्वपूर्ण है। भूख की स्थिति में व्यक्ति को श्रम नहीं करना चाहिए। इलाज को कभी भी बाद तक के लिए न टालें। असंयमित होने पर नींद और अनिद्रा दोनों ही खराब हैं। मुझे बताओ कि तुम क्या खाते हो और मैं तुम्हें बताऊंगा कि तुम्हें कौन सी बीमारी है। जो रोग अधिक काम करने से होते हैं वे विश्राम से ठीक होते हैं, और जो रोग आलस्य से उत्पन्न होते हैं वे काम करने से ठीक होते हैं। मनुष्य की आत्मा मृत्यु तक विकसित होती है। समय हमेशा एक अवसर रखता है। हम में से प्रत्येक के भीतर की प्राकृतिक उपचार शक्ति ठीक होने में सबसे बड़ी शक्ति है। न केवल बीमारी का इलाज करना आवश्यक है, बल्कि उन कारणों का प्रतिकार करना भी आवश्यक है जो इसका कारण बनते हैं। रोग सदैव या तो अधिकता से या कमी से, अर्थात असंतुलन से आता है। कोई भी अति प्रकृति के विपरीत है। डॉक्टर की पहली आज्ञा, कोई नुकसान मत करो। जब मस्तिष्क स्वस्थ और शांत अवस्था में होता है तो व्यक्ति समझदारी से सोचता है। माता पिता का शराबीपन बच्चों की कमजोरी और बीमारी का कारण है। डॉक्टर बीमारी को ठीक करता है, लेकिन प्रकृति ठीक करती है। कुछ लोग मानते हैं कि हम दिल से महसूस करते हैं, क्योंकि यह उदासी और चिंताओं से सिकुड़ जाता है और जम जाता है। हालांकि दिल समझने और सोचने में सक्षम नहीं है, केवल मस्तिष्क ही ऐसा कर सकता है और वही हमारी भावनाओं को जन्म देता है। भूख इंसान को कमजोर, कमजोर और मार डालती है। भारी भोजन मानव शरीर को नष्ट कर देता है, इसलिए आपको मध्य की तलाश करने की आवश्यकता है। निराशा में बीमार व्यक्ति खुद को मौत के करीब ले आता है। जिस प्रकार कपड़ा बनाने वाला कपड़े को धूल से हटाकर साफ करता है, उसी प्रकार जिम्नास्टिक शरीर को साफ करता है। जो दवा से ठीक नहीं होता वह चाकू से ठीक हो जाता है। जो चाकू से ठीक नहीं होता वह गर्म लोहे से ठीक होता है। जिसे गर्म लोहे से ठीक न किया जा सके उसे असाध्य समझना चाहिए। काम, अच्छी भावनाएं और पूर्णता के लिए, ज्ञान के लिए मन का प्रयास ऐसे परिणामों की ओर ले जाता है जो जीवन को सुशोभित करते हैं। यदि कोई प्रकृति की सीमा का उल्लंघन करता है तो न तृप्ति, न भूख और कुछ भी अच्छा नहीं है। अतीत की घोषणा करें, वर्तमान का निदान करें, भविष्य की भविष्यवाणी करें। आलस्य सभी विकारों का स्रोत है। जहां आलस्य नहीं वहां कोई बुराई नहीं। बार बार और अकारण थकान एक आसन्न बीमारी का पूर्वाभास देती है। डॉक्टर एक दार्शनिक है, क्योंकि बुद्धि और औषधि में कोई बड़ा अंतर नहीं है। विवाह अंदर से एक बुखार है। इसकी शुरुआत गर्म होती है और ठंड खत्म होती है। मस्तिष्क में हमारा दिमाग और पागलपन और विक्षिप्तता और हमारे सभी भय और भयावहताएं, जिनमें सपने भी शामिल हैं, साथ ही हमारी सभी क्षमताएं और लापरवाही शामिल हैं। खुद को जलाने से आप हमेशा दूसरों के लिए चमकते रहेंगे। वास्तव में दो चीजें हैं, जानना और विश्वास करना कि कोई जानता है। जानना विज्ञान है, विश्वास करना अज्ञान है। बुढ़ापे में सेक्स से बचें, क्योंकि इस उम्र में आनंद के अन्य स्रोतों का उपयोग करना अधिक सुरक्षित होता है। अपनी बीमारियां किसी को न बताएं, अन्यथा आपको ऐसी सलाह मिलने का जोखिम है जो आपको नुकसान पहुंचा सकती है। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। यदि हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो हमारे channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी कंटेंट लाते रहते हैं।